मैं शालिनी डॉटर ऑफ जयचंद यादव मेरी उम्र बाईस साल है।
जानकारी के मुताबिक 22 साल की शालिनी यादव कानपुर के बर्रा छह इलाके में रहती है। 29 जून को शालिनी परीक्षा देने के लिए लखनऊ के लिए निकली थी, लेकिन वापस नहीं लौटी। परिजनों ने काफ़ी तलाश किया, लेकिन कुछ पता नहीं चला। शालिनी के भाई ने किदवई नगर थाना में उसकी गुमशुदगी की दर्ज कराई। इसी बीच शालिनी ने फेसबुक पर एक वीडियो अपलोड किया और बताया कि उसने लाल कॉलोनी में रहने वाले मोहम्मद फैजल से शादी कर ली है। यही नहीं, उसने धर्मांतरण करने, करके अपना नाम शालिनी यादव से फिजा फातिमा कर लिया है। शालिनी, जो कि अब फिजा बन चुकी है, ने एक वीडियो जारी कर खुद को और पति मोहम्मद फैजल को घर वालों से असुरक्षित बताकर सुरक्षा की मांग की है। वीडियो में शालिनी बता रही है कि वह फैजल को छः साल से जानती है, उसने ये शादी अपनी मर्जी से की है और उसका नाम अब फिजा फातिमा हो चुका है। वीडियो में उसके साथ प्रेमी फैजल भी दिख रहा है, जो कागजात दिखाने में उसकी मदद कर रहा है। शालिनी वीडियो में ये कहती हुई भी दिखाई दे रही है कि उसका परिवार लगातार उस पर वापस आने का दबाव डाल रहा है। बता दी कि शालिनी के परिजनों ने इसे लव जिहाद से जुड़ा मामला बताया है और आरोप है कि मुस्लिम युवक बहला फुसलाकर शालिनी को अपने साथ ले गया और उसका धर्मांतरण करा दिया। इसके बाद उससे निकाह कर लिया। शालिनी के परिजनों ने पुलिस को युवक फैजल के खिलाफ तकरीर दी है। शालिनी के भाई का आरोप है कि वह घर से 10 लाख रुपए लेकर निकली थी। फैजल ने उससे बहला फुसलाकर प्रेम जाल में फंसाया है। भाई ने कहा कि इसके पीछे लव जिहाद गैंग का हाथ है। अगर पुलिस अधीक्षक बाबू पूर्वा आलोक सिंह ने बताया कि परिजनों की तहरीर पर थाना किदवई नगर में आरोपी युवक के खिलाफ धारा तीन सौ चौंसठ, तीन सौ साठ, एक सौ बीस बी और 511 में मुकदमा।